स्रिष्टि को जन्म देने वाली नारी, हमारे पालन पोशन को लेकर हमें इनसान बनाने वाली नारी, घरों और मंदिरों में विभिन रूपों में पूजी जाने वाली नारी, ममता और प्यार की मूर्ती नारी, ये वो शक्ती है जिसके पास स्रजन देने का सामर्थ्य है, वो बेदी जैसी हस्तियां बन जाती हैं हमने जो आजादी प्राप्त की उसमें भी भीकाजी कामा डॉक्टर एनी बेसेंट विजाय लक्षमी पंडित राजकुमारी अमरितकौर सुचेता क्रपलानी जैसी महिलाओं का भी बड़ा योगदान रहा राष्ट्रपाथी के रूप में प्रतिभाद इवी सिंग पाटिल और प्रधान मंत्री के रूप में इंदिरा गांधी ने भी इस देश का मान बढ़ाया आज समाज के हर एक क्षित्र में महिलाएं बड़ चड़ कर हिस्सा ले रही हैं फिर चाहे वो उद्द्योग जगत हो खेल का क्षित्र हो या फिर वायू सेना में एक फाइटर पाइलट के तौर पर उड़ान भरना हो अभी हाल ही में संपन हुए रियो ओलंपिक खेलों में हमने देखा कि भारत को जो दो पदक मिले उसे भी पीवी सिंधू और साक्षे मलिक ने ही हासिल किया हमारे देश में पैदा हुई महिलाएं देश में ही नहीं बलकि विदेशों में भी अपने प्रतिभा का लोहा मनवा रही हैं देश में महिलाओं का संपूर्ण विकास हो इसके लिए केंद्र सरकार धेरूं योजनाएं चला रही है इनमें सुकन्या सम्रिध्य योजना बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसी योजनाएं प्रमुखरूप से शामिल है हम जिस भारती संस्कृति के वाहक हैं उसमें मां और बेहनों का सम्मान करना सिखाया जाता है रक्षा बंधन और भाईया दूच जैसे त्योहार भाई बेहन के रिष्टों को और प्रगार बनाते हैं ग्रहनियां आज भी अपने बच्चों और परिवार का एक संग्रक्षक के तोर पर खयाल रखती है को और ज्यादा से ज्यादा मौके ने ताकि वे आए दिन नए कीर्थिमान स्थापित करती रहें बिरो रिपोर्ट डीडी न्यूज